हेलो व्यूवर्स मैं हूर फाकत यूनस और आप देख रहे हैं वीडियो एडिटिंग सौफ्ट्वेर वंडर शेयर फिलमॉरा का सेकेंड लेसन जिसमें हम बात करेंगी कुछ बेसिक टूल्स के हवाले से तो व्यूवर्स लेसन शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलो कि ये वीडियो इस चीज़ को मदे नज़र रखकर बनाई जा रही है कि एक ऐसे शक्स को सिखाया जा रहा है जिसको वीडियो एडिटिंग के हवाले से या वंडर शेयर फिलमॉरा के हवाले से बिलकुल भ वीडियो अपलोड करने वाला हूँ जैसे कि आप बैक्राउंड कैसे चैंज कर सकते हैं और जूम इन आउट और ट्रॉप भी कर सकते हैं वीडियो को इसके लाब पीसी डेक्स्टॉप रिकॉर्डिंग और वोईस वावर किस तरह आप कर सकते हैं इसमें भी एक प्रॉपर की अपराओंड को फानलोड करने के बात यहां से इसको लांच करें इसको डाwnलोड करने का, इंस्टॉल करने का, और रिजिस्टर करने का जो तरीका है, वो फर्स्ट वीडियो में बताया गया है, यहां से फुल फीचर मौड स्लेक्ट करें, और उसके बाद इस तरह का जो इंटरफेस है, वो आपको नज़र आएगा, बाइड डिफाल्ट वंडर शेयर फिलमौरा का जो इंटरफेस होगा, वो डार्क कलर में होगा, लेकिन अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, तो यहां से आप इसको लाइट भी कर सकते हैं, और यह इसकी लाइट स्किन है, लेकिन मॉस्टली जो वंडर शेयर फिलमौरा क डार्क स्किन में यूज़ किया रहते हैं तो अगे आप यहां से इसको चैंट कर सकते हैं तो यह बस एक बात मैं आपको बताता चलूँ यह जो नाइन आप्शन्स यहां पर आपको नजर आ रही है यह बहुत ही एहम है लाइक मिडिया, म्यूजिक, टेक्स्ट, ग्रैडिट, ट्रांजिशन्स, फिल्टर, आवरलेज, एलिमेंट्स, स्प्लिट स्क्रीन और एक्सपोर्ट यह जो नाइन आप्शन्स हैं इंपोर्ट से एक्सपोर्ट तक हम एक वीडियो में जितनी भी आडिटिंग करते हैं इनी की बेस पे होती है अगर हम मिडिया पे क्लिक करते हैं तो यहां पे इस बाक्स में हमारे सामने दो आप्शन्स आएंगी एक option import की है और second record की है सबसे पहले import के हवाले से बात करते हैं क्योंकि हमारा पहला step यही होता है कि हमें जिस project पे काम करना है उससे relevant जितनी भी वीडियो यहां पे pictures, music जो हमारे पास मजूद है जो हम एक वीडियो में रखना जाते हैं वो हम यहां से import की option से इस project के लिए import कर सकते हैं suppose अगर मुझे कुछ music files चाहिए तो अगर वो music files मैंने my computer में इस चेगा पे रखी हुई तो like यह music है और यह intro दोनों files को मैं export कर इंपोर्ट करता हूँ यहां पे तो इस तरह आप import की options को यूज करके जो भी videos यह music यह pictures आप यूज करना चाहते हैं वीडियो editing के लिए उसको यहां पे import कर सकते हैं इसके लावा अगर आप recording भी screen recording भी यहां से बनाना चाहते हैं यहां पे recording voice over तो उसके options भी यहां पे available हैं अगर आप webcam यूज करना चाहरे हैं तो यह तीनों options यहां पे available हैं तो PC screen record screen के हवाले से और voice over recording के हवाले से मैं एक लाइदा से वीडियो बना दूँगा जिस तरह मैंने पहले भी बताया और overall इसमें मैं details के साथ आपका explain करूँगा कि यह चीज़ें आप किस तरह कर सकते हैं मेडियो में एक option यह भी है कि अगर आप कोई फोल्डर बनाना चाहते हैं कोई ऐसा album बनाना चाहते हैं music tracks का, pictures का तो आप यहां से एक new folder my album के नाम से add कर सकते हैं उसको आप rename भी कर सकते हैं और उसमें आप जो music रखना चाहते हैं music tracks रखना चाहते हैं music sounds रखना चाहते हैं ताके आप उनको वीडियो में यूज कर सकते हैं तो यहां से आप एक new folder create करके उसका उसका पर rename करके जो भी आप name रखना चाहते हैं उसका उसको यहां पर रख सकते हैं इसके लावा कुछ sample colors और sample videos by default Wondershare Filmora में available होती है तो यह एक इसकी खासियत है कि इसमें अवनडेशर प्लूम और music भी available है और कुछ sample videos colors और कुछ इसके basic effects इसमें मजूद है अगर आप background के लिए इन colors को use करना चाहते हैं तो यह काफ़ different colors हैं जो कि आप use कर सकते हैं वीडियो में इसके लावा अगर आप पुछ यह countdown videos है numbers की अगर आप इनको use करना चाहते हैं तो कर सकते हैं like a sample आपको दिखा रहा हूँ इस तरह की videos हैं जो कि अगर आप इसको video की किसी हिस्सा में part में या beginning part में use करना चाहते हैं तो इस तरह की videos इस्तमाल की जा सकते हैं मेडिया के बाद music की option है इसमें overall 22 tracks available हैं जिनको आप अपनी videos में use कर सकते हैं इन tracks के वाले से मैं आपको बताता चलों viewers अगर आप इन music tracks को use करते हैं तो आपको कभी भी copyright का problem नहीं आएगा क्योंकि फिल्मॉरा टीम ने यह tracks बिसाते हूँ दोनों ने तियार किये हैं इसलिए यह non copyright है इसके लावा जैसे ही आप इसको install करेंगे install करके इस्तमाल करना शुरू करते हैं तो इसमें कुछ जो music tracks हैं वो आपको download करने पड़ेंगे जिस तरह के अभी overall मैंने सारे tracks download किये हुए हैं लेकिन जिस तरह यहां पर यह option आरी इस तरह तो इन music में भी उपर इस तरह के कुछ option available होगी इसका मतलब ही होता viewers के वो tracks आपको download करने की जरूरत हैं music के बाद tax and credit के option है अगर आप वीडियो में किसी तरह का कुछ tax यूज करना चाहते हैं तो यह different kind of styles हैं तकरीबन 138 styles हैं जिनको आप videos में इसकामाल कर सकते हैं mostly मैं जो styles यूज कर रहा हूं पहले मैं इस video को यूज कर रहा था यह style यूज कर रहा था इसके रावा कुछ यह style है यह style आपको अच्छा लगी है जिस पर आप मसीद काम कर सकते हैं इसके रावा जिस तरह यह text available है तो इसमें आप colors भी कर सकते हैं इसमें मजीद काम भी कर सकते हैं जैसे कि अगर आप इसको text को यहां पर लेके आते हैं और यहां पर advanced की option में आईए advanced की option में आके यहां पर इसको मजीद colors कर सकते हैं आप इस पर मजीद animations लगा सकते हैं और मजीद यहां पर काम कर सकते हैं transition में 94 options available हैं और यहां पर इनको categorized किया गया है basic fancy की options में अगर आप इन में से कुछ आपकी favorite हैं तो आप उनको move कर सकते हैं favorite folder में तो यह options आप use कर सकते हैं इनको use करने के लिए suppose अगर मैं एक यहां से यह video लेता हूँ और यह एक पिक्चर है अगर पिक्चर से मैं अब transition की option को में use करूगा है यहां पर mid में तो यह कुछ इस तरह की options है अगर आप अगर आप इस option की यूज करते हैं तो यह इस तरह आपको तरह इस आपको इस अंज करते हैं तो नहीं पर उप्डिय हुआ तो यह और यह रोंवें थर्टी एट जहाए वो फिल्टर एफेट्स हैं इसके लावा 72 आवरलेस अफेक्ट हैं इनको अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो फिर वर्जिन का जो मेन मक्सद होता है वो वीडियो में उनकी कलर्स को चेंज करना यहां पिर जैसे के बलर कर सकते हैं यह काफे सारी आप्शन रहें इनको आप वन बैवन चेक कर सकते हैं कि अलैक में यहां से यहां लेता हूं और फूर प्ले करता हूं के तो अधर मैं इसको बलर करना चाहते हूं तो फिल्टर के ऑप्षिन के ओउगा हूं यहां पर यह यह प्लर की ओप्शिन है इसको कर Copy अगर मैं प्ले करता हूं तो आप देख सकते हैं कि ये ब्लर एफेक्ट्स आ रहे हैं इसके इलावा आवरलेज के अगर आप्शन में हैं तो यहां से ब्लर को डिलीट कीजिए और ये ओल्ड फिल्म फ्रेम है अगर आप इसको प्ले करते हैं तो ये ओल्ड फिल्म स्टाइल में आपको नजार आएगा इस तरह और भी काफिस तरह के अफेक्ट्स हैं जो कि आप वीडियो में यूज कर सकते हैं थर्ड लास्ट ऑप्शन एलिमेंट्स के अप्शन हैं ये तक्रीपन सिमिलर टेक्स और क्रेडिट्स की तरह के अप्शन होती हैं तो ये तक्रीपन 296 ऑप्शन हैं डिफरन स्टाइल जिनको आप यूज कर सकते हैं इसमें टेक्स या फिर अगर आप लोगो यूज करना चा कि एक चाहत में एक से जायत वीडियो करना चाहते हैं इस तरह के अप्श्थ आपने देखिची होंगे कि एक की साथ में निम्हेंड में तीन वीडियो आपने तो आप निलावा इसमें इ emissions लावशन पकाराएं अगर एकमड़ जो बडियो वालेपल नहीं इस लिए औप्षेंश नहीं और ही, इस वीडियो को यहां पर रखता ह हूं अभी अगर मैं एक्सपोर्ट करता हूं, खुत स्ट६र्ट खुटियों प्रिश्बट करने से आप इसको export कर सकते हैं यह options हैं कि आप किस format में इस वीडियो को export करना चाते हैं तो आप यहां से option select कर सकते हैं मौसले MP4 की option यूज की जाती है इसके लाब इस यह area जो आपको नज़र आ रहा है इसको track panel बोला जाता है यह different kind of tracks है जो first आपको यह track में ज़र आ रहा है यह videos and movies का है यह भी videos and movies के लिए track है इसके लाब यह text के लिए track है यह music in MP3 के लिए है अगर आप मजीद tracks यूज करना चाहते हैं तो यहां से आप जो track है वो मजीद आयर कर सकते हैं कि कि अगल झाल कर सकते हैं यह चाहते हैं